हेलो दोस्तों, आज के गणित के इस वीडियो में हम गणित के उन प्रश्नों को हल करेंगे जो कि CTET की परीक्षाओं में बार बार लगातार हर वर्ष पूछे जाते रहे हैं। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जो सबसे पहले टाइप का प्रश्न है वह यह है कि सत्तर हज़ार पाँच सौ साठ में पाँच और छः के स्थानीय मानों का गुणनफल है। ऐसे प्रश्न जो है CTET की परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, खास करके प्राथमिक स्तर पर। हमसे पूछ लिया जाता है कि स्थानीय मानों का गुणनफल बताइए या फिर योगफल बताइए या फिर अंतर बताइए। ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। ऐसे प्रश्नों को हल कैसे करते हैं? ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए यदि हमें यहाँ पे पाँच का स्थानीय मान निकालना है तो हम सबसे पहले पाँच लिख देंगे। उसके बाद पाँच के बाद जितने भी अंक होंगे यानी कि जितने भी डिजिट होंगे उतने जीरो हम बढ़ा देंगे। यहाँ पे पाँच के बाद दो अंक हैं, इस कारण यहाँ पे दो जीरो बढ़ा देंगे। यह जो होगा पाँच सौ पाँच का स्थानीय मान होगा। इसी प्रकार यदि छः का स्थानीय मान निकालें तो यहाँ पे छः लिख लिया और छः के बाद एक अंक था तो एक जीरो हमने बढ़ा दिया। यहाँ पे छः का स्थानीय मान आ गया साठ। अब कह रहा है कि स्थानीय मानों का गुणनफल है, यानी इन दोनों का गुणा गुणा करके हमें बताना है। तो यहाँ पे हो गया छः पचे तीस और एक दो तीन जीरो बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे जो पाँच और छः के स्थानीय मानों का गुणनफल आया वो आया तीस हज़ार, यानी कि यहाँ पे जो ऑप्शन सही होगा ऑप्शन सी सही होगा। इसी टाइप का एक प्रश्न और पूछा जाता है, इसमें ये दिया दे दिया जाता है, जैसे यहाँ पे दिया गया है बारह हज़ार तीन सौ पैंतालीस में तीन के स्थानीय मान तथा अंकित मान में अंतर, यानी कि यहाँ पे जो तीन का स्थानीय मान है वो तो आप सभी लोग निकाल ही लेंगे कि तीन लिख दिए, उसके बाद दो डिजिट था तो दो जीरो बढ़ा दिए, लेकिन तीन का अंकित मान कितना होगा? तीन का अंकित मान तीन ही होगा। इसी प्रकार सात का अंकित मान सात ही होगा, पाँच का अंकित मान पाँच ही होता है, ठीक है, वो कहीं भी हो। तो यहाँ पे तीन का अंकित मान हो गया तीन। अब इन दोनों का अंतर हमसे पूछा गया था तो तीन सौ में से तीन घटा देंगे, हमारे पास निकल के आ जाएगा दो सौ संतानवे। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा दो सौ संतानवे। अब आते हैं अगले टाइप के प्रश्न की ओर। जो अगले टाइप का प्रश्न है ये देखिए, पिछले सालों में स्थानीय मान से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं, वो यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं आप लोग को। अब आते हैं अगले टाइप के प्रश्न पे। अगला जो प्रश्न है, दस दहाई ग्यारह सैकड़ा और बारह इकाई बराबर है। तो यहाँ पे इन तीनों को प्लस करके हमें बताना है, दस दहाई प्लस ग्यारह सैकड़ा प्लस बारह इकाई। तो इसको हल कैसे करते हैं? दस दहाई, दस लिख देंगे और दहाई के लिए एक जीरो बढ़ाते हैं।
ग्यारह सैकड़ा है, ग्यारह लिख लिया और सैकड़ा के लिए दो जीरो बढ़ाते हैं। इसी प्रकार हज़ार के लिए अगर कहेगा तो तीन जीरो बढ़ाएंगे और इकाई के लिए कुछ नहीं बढ़ेगा। यहाँ पे बारह इकाई कहा जा रहा है तो इसको बारह। अब हमसे प्लस प्लस करके इनका मान पूछा जा रहा था, यानी इन तीनों को जोड़ देना है। तो जोड़िए दो एक दो एक, यहाँ पे जो आंसर निकल के आएगा एक हज़ार दो सौ बारह। यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। आ, इसी टाइप का प्रश्न कभी-कभी इस प्रकार से भी पूछ लिया जाता है। जैसे यहाँ पे लिखा गया है 112 इकाई प्लस बारह हज़ार बराबर एक हज़ार, सॉरी ग्यारह हज़ार बारह प्लस एक खाली स्थान है दहाई, तो रिक्त स्थान में संख्या होगी। तो यहाँ पे इस पूरे के स्थान पे हम क्या करते हैं, x मान लेते हैं। जब हम x मान लेंगे तो हमारे पास यह निकल के आ जाएगा 112 इकाई प्लस बारह हज़ार प्लस ग्यारह हज़ार बारह प्लस एक्स। आ, इसको जो है सरल करते हैं। 112 इकाई कितना होगा, 112 इकाई 112 इकाई ही होगा, और बारह हज़ार, बारह हज़ार तो आप सभी लोग जानते हैं, हज़ार के लिए तीन जीरो बढ़ाइए, एक दो तीन, और जो कि लिखा हुआ था एक एक जीरो एक दो, यानी कि ग्यारह हज़ार बारह, और इस पूरे के जगह पे हमने माना है एक्स। अब इसी एक्स का वैल्यू हमें निकालना है, तो यहाँ पे निकल के आ गया बारह हज़ार प्लस एक सौ बारह, यानी कि बारह हज़ार एक सौ बारह हो गया ये, और यहाँ पे ये निकल के आ गया ग्यारह जीरो बारह प्लस एक्स। अब जो यहाँ पे ग्यारह हज़ार बारह है इसको दूसरी तरफ पक्षांतर कर देंगे, तो यहाँ पे प्लस है तो दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस होगा। तो यहाँ पे हमारे पास x बराबर निकल के क्या आएगा, बारह हज़ार एक सौ बारह तो ऐसे ही रह जाएगा, लेकिन ग्यारह हज़ार बारह दूसरी तरफ जा रहा है तो यहाँ पे यह माइनस हो जाएगा। तो अब यहाँ से घटा दीजिए, कितना आपके पास निकल के आ रहा है, दो में से दो गया जीरो, एक में से एक गया जीरो, एक में से जीरो गया एक, और दो में से एक गया एक, और एक में से एक गया जीरो। यहाँ पे x की वैल्यू जो आपको निकल के आई, यानी कि इस पूरे के स्थान पे जो निकल के आया वो आया ग्यारह सौ। ये कितने दहाई है, कितने दहाई है ये जानने के लिए एक जीरो हम हटा देंगे, तो ये कितने दहाई हो गया, एक सौ दस दहाई हो गया। यानी कि यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर डी होगा एक सौ दस दहाई, ये यहाँ पे सही ऑप्शन होगा। अगले टाइप का जो प्रश्न है यह भी CTET की परीक्षाओं में कई बार पूछा जा चुका है। यह प्रश्न है छः बटे पाँच में कितने एक बटे दस हैं, इसी टाइप के प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। तो इन प्रश्नों को हल कैसे करते हैं, इन प्रश्नों को हल करने के लिए हमें कुछ नहीं करना होता है, बस इन दोनों को आपस में डिवाइड कर देना होता है। जिसमें पूछा जा रहा है उसको ऊपर लिखते हैं, यानी कि छः बटे पाँच और बटे एक बटे दस। अब इसको हल करने के लिए आप लोग एक चीज़ याद रखिएगा कि बाह्य पदों का गुणनफल बटे मध्य पदों का गुणनफल। बाह्य पद कौन कौन से हैं? छः बट छः और दस हैं, यानी कि छः गुणे दस और बीच वाले को नीचे लिखते हैं पाँच गुणे एक। अब इसको हल कर लीजिए, जो आएगा वही हमारा आंसर होगा। तो यहाँ पे पाँच दूनी दस हो गया और छः दूनी बारह, यानी कि छः बटे पाँच में एक बटे दस जो होगा बारह बार होगा। यहाँ पे जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। अब आते हैं अगले प्रश्न पे, इसी टाइप का एक और प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे यह प्रश्न पूछा गया था, तीन सही एक बटे तीन में कितने एक बटे छः हैं। जब भी आपको मिश्र संख्या में दिया गया हो तो सबसे पहले उसको भिन्न में बदलेंगे। यदि तीन सही एक बटे तीन को भिन्न में बदले तो हमारे पास क्या निकल के आएगा, तीन त्रिक के नौ और नौ प्लस एक दस, यानी कि दस बटे तीन में एक बटे छः कितने हैं। अब यह इस रूप में प्रश्न बदल गया। तो क्या करना है, फिर से वही करना है, दस बटे तीन में एक बटे छः से भाग दे देना है। भाग दीजिए, बाह्य पदों का गुणनफल बटे मध्य पदों का गुणनफल, यानी कि यहाँ पे भी आ गया दस गुणे छः बटे तीन गुणे एक। तीन से छः को काट दीजिए, दो बार में कट जाएगा, यानी कि यहाँ पे आंसर निकल के आ जाएगा दस दूनी बीस। तीन सही एक बटे तीन में बीस बार जो है एक बटे छः होगा। यहाँ पे तीसरा ऑप्शन सही होगा। अगले टाइप के प्रश्न पे अब चलते हैं। अगला टाइप का प्रश्न यह होता है कि हमसे आ, हमें दो संख्याएं दे दी जाती हैं और उनके शेषफलों का योग, गुणनफल या फिर अंतर पूछा जाता है, जैसा कि यहाँ पे दिया गया है। बारह हज़ार एक सौ बारह को ग्यारह से भाग देने पर और तेरह हज़ार दो सौ तेईस को तेरह से भाग देने पर प्राप्त शेषफलों का योग है। CTET की परीक्षाओं में बहुत बड़े अंक नहीं दिए जाते हैं प्राथमिक स्तर पर, इस कारण वहाँ पे हम तुरंत जो है भाग देकर शेषफल ज्ञात कर सकते हैं। तो आइए यहाँ पे भाग देकर देखते हैं कि 12,112 को 11 से भाग देने पर कितना शेषफल बच रहा है और 13,223 को 13 से भाग देने पर कितना शेषफल बच रहा है। फिर उनका जो है योग हम बता देंगे, यानी कि उनका जोड़ हम बता देंगे। तो आइए 12,112 को 11 से भाग देते हैं। तो सबसे पहले एक बार भाग जाएगा, ग्यारह एक कम ग्यारह, एक बच गया, ग्यारह हो गया। फिर ग्यारह करने ग्यारह, ग्यारह ग्यारह कट गया, एक उतारे भाग नहीं गया, जीरो बढ़ाए बारह हो गया और ग्यारह कम ग्यारह, यानी कि यहाँ पे एक जो है शेषफल बच के आ गया। दूसरे वाले की बात करें तो तेरह करने तेरह, जीरो, दो उतारे भाग नहीं गया, जीरो बढ़ाए बाईस हो गया। अब तेरह करने तेरह, हमारे पास बच गया नौ और ये हो गया तीन और तेरह सते इक्यानवे। यहाँ पे हमारे पास जो शेषफल निकल के आया वो आया दो। यहाँ पे एक आया है और यहाँ पे दो आया है। हमसे पूछा जा रहा था कि इनका योगफल कितना होगा, तो शेषफलों का योगफल कितना होगा, दो प्लस एक, दो प्लस एक यानी कि तीन। यहाँ पे जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, यहाँ पे पहला ऑप्शन करेक्ट होगा। अब आते हैं अगले प्रश्न पे, जो कि अगले टाइप का प्रश्न है। इस टाइप के प्रश्न में भी दो टाइप हैं। तो सबसे पहले वाले प्रश्न को देखते हैं। किसी विद्यालय में 360 विद्यार्थी हैं, जिनमें दो तिहाई लड़कियां हैं। लड़कों की संख्या के तीन चौथाई खिलाड़ी हैं। जो खिलाड़ी नहीं हैं उन लड़कों की संख्या है। तो सबसे पहले हम इस प्रश्नों को हल कैसे करते हैं। इन प्रश्नों को हल करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, 360 विद्यार्थी हमारे पास दिए गए हैं। ठीक है, 360 विद्यार्थी दिए गए हैं, जिनमें से दो तिहाई लड़कियां हैं। तो लड़कों और लड़कियों की संख्या सबसे पहले अलग-अलग निकाल लीजिए। तो 360 का दो तिहाई कैसे निकालेंगे, 360 को दो बटे तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 360 का दो बटे तीन निकल के आ जाएगा। यहाँ से तीन जो है छत्तीस, बारह बार में काट देगा, यानी कि बारह दूनी चौबीस। यहाँ पे जो आंसर निकल के आएगा 240। यहाँ पे 360 में दो तिहाई यानी कि 240 लड़कियां हैं। लड़के कितने हुए, लड़के आपके पास निकल के आ जाएंगे 120। 360 में जब 240 लड़कियां हो गई तो 120 लड़के हो जाएंगे। लड़कों की संख्या के तीन चौथाई खिलाड़ी हैं, यानी कि 120 का तीन चौथाई, 120 का तीन चौथाई जो है खिलाड़ी हैं। इसको हल कीजिए तो 4 से 12 जो है तीन बार में कट गया, यह आ गया 30, 30 तिहाई नब्बे, नब्बे जो हैं खिलाड़ी हैं, कितने में, 120 में। अब हमें बताना है जो खिलाड़ी नहीं है उन लड़कों की संख्या। तो 120 लड़के थे, 90 खिलाड़ी हो गए, तो कितने खिलाड़ी नहीं हैं, 30 जो हैं खिलाड़ी नहीं हैं। 120 माइनस नब्बे कर देंगे, हमारे पास आंसर निकल के आ जाएगा। यहाँ पे जो ऑप्शन डी होगा ये यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। देखिए इस प्रकार के प्रश्न भी कई बार पूछे जा चुके हैं। यहाँ पे एक प्रश्न ये भी है। अब जो है मैं कह रहा था कि इसी टाइप का एक प्रश्न दूसरी प्रकार से पूछा जाता है, वह कैसे पूछा जाता है वो देख लीजिए आप। रवि के पास तीन दर्जन चॉकलेट हैं। अक्सर जो है दर्जन में यहाँ पे दिया जा रहा है, कई बार मैंने देखा कई वर्षों के प्रश्न में दर्जन में दिए गए हैं, उसके बाद ये कह रहा है कि एक तिहाई इतना दे, इसको दे दिया, चार तिहाई इसको दे दिया, तो बचा कितना, ये हमसे बार बार पूछा जा रहा है। आइए इस प्रश्न को पढ़ते हैं और हल करने की कोशिश करते हैं।
रवि के पास तीन दर्जन चॉकलेट हैं। उसने उसका एक तिहाई भाग पड़ोसी को, एक छठवां भाग रेहाना को और एक चौथाई भाग बहन को दे दिया। उसके पास अब कितनी चॉकलेट बची हुई है? तो सबसे पहले हमें यह ज्ञात करना होगा कि रवि के पास कितनी चॉकलेट थी। तो तीन दर्जन चॉकलेट थी, एक दर्जन में बारह होता है तो तीन दर्जन में कितना होगा? छत्तीस होगा। ठीक है, छत्तीस चॉकलेट रवि के पास थी। उसने उसका एक तिहाई यानी कि छत्तीस का एक तिहाई जो है पड़ोसी को दिया, तो कितना आ गया? तीन से छत्तीस काट दीजिए, बारह बार, यानी कि बारह जो है उसने पड़ोसी को दे दिया। एक छठवां भाग रेहाना को, छत्तीस का एक छठवां भाग रेहाना को दिया है, तो छत्तीस का एक बटे छः निकालिए तो छछिया के छत्तीस, यानी कि छः छः चॉकलेट उसने रेहाना को और एक चौथाई भाग बहन को दिया है, यानी कि छत्तीस का एक बटे चार निकालना है, एक बटे चार, तो चार से छत्तीस कितनी बार में कटेगा? नौ बार में कट जाएगा, यानी कि नौ चॉकलेट उसने जो है अपनी बहन को दे दिया। उसके पास कितनी चॉकलेट बची है यह हमसे पूछा जा रहा है। छत्तीस चॉकलेट था, बारह पड़ोसी को, छः रेहाना को और नौ जो है अपनी बहन को उसने दिया हुआ है। तो कुल उसने कितने चॉकलेट दे दिए? बारह, छः अठारह और नौ सत्ताईस। सत्ताईस चॉकलेट उसने दे दिए। कितने में से? छत्तीस में से। छत्तीस में से सत्ताईस दे दिए तो उसके पास कितना बचा? घटा देंगे, हमें पता चल जाएगा कि नौ चॉकलेट उसके पास बचा हुआ है। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। अगले टाइप का जो प्रश्न है वह लस और मस पर आधारित प्रश्न है और ये भी प्रश्न CTET में हर साल पूछे जाते हैं। जो प्रश्न है छत्तीस, चौवन और साठ का सबसे छोटा सार्वगुणज भागा नब्बे बराबर है, किसके बराबर है हमें बताना है। यहाँ पे कह क्या रहा है, सबसे छोटा सार्वगुणज, तो ये जान लीजिए कि सबसे छोटा सार्वगुणज का अर्थ हमेशा जो है लस होता है, जबकि यदि यह लिखा जाए कि सबसे बड़ा गुणनखंड तो उसका अर्थ होता है मस। यहाँ पे आपको छत्तीस, चौवन और साठ का लस निकालना है, उसके बाद नब्बे से डिवाइड करके आंसर बताना है। तो आइए छत्तीस और चौवन और साठ का लस कैसे निकालते हैं ये देख लेते हैं। तो हमारे पास तीन संख्याएं जो दी गई हैं उनको लिख लेता हूँ, छत्तीस, चौवन और साठ। तो इनको सबसे पहले सबसे छोटी संख्या से डिवाइड करते हैं जिससे यह डिवाइड हो सकता है। तो दो से, ध्यान दीजिएगा, सबसे छोटी यानी कि दो से ज़्यादा, एक से नहीं डिवाइड करेंगे, एक से तो सब, सभी संख्या जो है डिवाइड होती हैं। तो दो से डिवाइड कर रहे हैं, यहाँ पे आ जाएगा अठारह, यहाँ पे आ जाएगा सत्ताईस और यहाँ पे आ जाएगा तीस। फिर जो है यह दो से डिवाइड होगा, तो दो से डिवाइड कीजिए, यहाँ पे आ जाएगा नौ, यहाँ पे आ जाएगा सत्ताईस, डिवाइड नहीं होगा तो उसको ऐसे ही लिख लेते हैं, और तीस जो है पंद्रह बार में डिवाइड हो जाएगा।
अब जो है यह दो से डिवाइड नहीं होगा, किससे डिवाइड होगा? तीन से होगा। तीन तरीके नौ, तीन नवा सत्ताईस और तीन पचे पंद्रह। पुनः जो है तीन से डिवाइड कीजिए, जब तक कि सारे जो हैं एक में न बदल जाएं। यहाँ पे एक में एक बदल गया, ये तीन तरीके नौ और ये पाँच। फिर जो है तीन से डिवाइड होगा, एक एक, पाँच नहीं डिवाइड होगा तो पाँच लिख दिए। अब जो है पाँच से डिवाइड करेंगे तो सभी एक में बदल जाएंगे, एक एक एक। अब इन संख्याओं का लस होगा कितना? यह होगा दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे पाँच, यानी कि जितनी बार संख्याएं आए होंगी उनको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा हमारा जो आंसर है लस निकल के आ जाएगा। तो मल्टीप्लाई कीजिए, कितना आ रहा है? दो दूनी चार, चार तिहाई बारह, बारह तिहाई छत्तीस, छत्तीस तिहाई एक सौ आठ और एक सौ आठ पचे पाँच सौ चालीस। यहाँ पे जो आंसर निकल के आया है लस का पाँच सौ चालीस, लेकिन हमें निकालना क्या था? इनका लस भागा नब्बे, यानी कि 540 को अभी नब्बे से हमें भाग देना है। तो जरा भाग दीजिए, तो 540 को यदि 90 से भाग देंगे तो हमारे पास क्या निकल के आएगा? जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, नौ छः चौवन, यानी कि छः यहाँ पे आंसर निकल के आ जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। इसी टाइप का प्रश्न कभी-कभी इस प्रकार से भी पूछ लिया जाता है, छत्तीस और साठ का सबसे छोटा सार्वगुणज भागा अठारह और पैंतालीस का सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड बराबर है। यहाँ पे जो पहला कह रहा है सबसे छोटा सार्वगुणज यानी कि लस, मैंने पहले ही बताया, और सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड यानी कि मस। यहाँ पे 36 और 60 का लस निकालेंगे और 18 45 का मस निकाल के उससे भाग दे देंगे। तो 36 और 60 का लस कितना आएगा, तो इसके लिए यहाँ पे मैंने निकाल के रखा हुआ है, देख लीजिए। यहाँ पे डिवाइड करके मैंने दिखाया भी हुआ है कि 36 और 60 का जो लसा है वो आएगा 180। 18 और 45 का मौसा कैसे निकालेंगे? सबसे पहले 18 और 45 को जो है गुणनखंड करेंगे, जिस विधि से हमने अभी हमने किया हुआ था। तो 18 का अलग करेंगे और 45 का अलग करेंगे। तो 18 का आएगा दो गुणे तीन गुणे तीन और 45 का आ जाएगा तीन गुणे तीन गुणे पाँच। मसा कैसे निकालेंगे? इन दोनों में हम कॉमन ढूंढते हैं। तो यहाँ पे तीन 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 कॉमन दिखाई दे रहा है और यहाँ पे तीन तीन कॉमन दिखाई दे रहा है। तो एक कॉमन की जगह पे एक बार वही संख्या हम लिख लेंगे, इसकी जगह पे तीन लिख लिया और इसकी जगह पे तीन लिख लिया। अब यहाँ से 18 और 45 का मौसा निकल के आ गया तीन गुणे तीन बराबर नौ। अठारह और पैंतालीस का मौसा नौ आ गया। यदि पे यदि यहाँ पे पाँच भी कॉमन मिलता तो पाँच को भी हम एक बार लिख लेते हैं, लेकिन यहाँ पे पाँच कॉमन नहीं मिला है, इस कारण यहाँ पे मौसा नौ हो गया।
अब हमारे पास लौसा निकल के आया हुआ था 180 और मौसा निकल के आया 9। अब हमें क्या करना था, इन दोनों का जो है आपस में भाग देना था। तो 180 में जब नौ से भाग देंगे तो हमारे पास कितना आएगा, नौ दूनी अठारह, यानी कि एक जो यहाँ पे आंसर निकल के आएगा वो आएगा 20। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। उससे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि ऐसे प्रश्न जो है बहुत बार पूछे जा चुके हैं। अब अगले टाइप का जो प्रश्न है, एक रेलगाड़ी स्टेशन पी से अठारह आठ अठारह ए एम पर चलकर स्टेशन क्यू पर उसी दिन दस अट्ठाईस पी एम पर पहुंचती है। रेलगाड़ी द्वारा क्यू तक पहुंचने में लगा समय है। तो यह समय वाले प्रश्न भी बहुत बार पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, आपको जो है आठ अठारह और दस अट्ठाईस के बीच कितना समय लगा यही हमें बताना है। तो आठ अठारह से दस अठारह पे यदि शाम के आप आएंगे तो आपके पास कितने घंटे हो जाएंगे, चौदह घंटे हो जाएंगे। आठ अठारह से दस अठारह तक चौदह घंटे, लेकिन दस अट्ठाईस है यानी दस मिनट और, तो चौदह घंटे दस मिनट जो होगा इसका आंसर होगा। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होगा। और जिनको नहीं समझ में आया वो क्या करेंगे, दस अट्ठाईस को लिख लेंगे, दस अट्ठाईस पी एम को कितना लिख लेंगे, बाईस बज के अट्ठाईस मिनट, ठीक है। अब इसमें से आठ अठारह को आप घटा देंगे तो आपके पास जो है आंसर निकल के आ जाएगा। आठ में से आठ गया जीरो, दो में से एक गया एक और बाईस में से आठ गया चौदह, तो यहाँ पे आ जाएगा चौदह घंटे दस मिनट। यहाँ से भी वही आंसर आएगा। अब आते हैं अगले प्रश्न पे। आ, इसी टाइप का एक और प्रश्न हल कर लेते हैं। एक रेलगाड़ी जो है छः चौदह एम पर चलकर अपने गंतव्य स्थान पर तेरह घंटे अड़तालीस मिनट के पश्चात पहुंच जाती है। गंतव्य स्थान पर पहुंचने का समय है, तो यानी कि छः चौदह पे चली और तेरह घंटे अड़तालीस मिनट बाद पहुंची हुई है। तो कुछ नहीं करना है, छः चौदह ए एम में तेरह अड़तालीस घंटे जोड़ देना है। तो तेरह अड़तालीस जोड़िए जरा, तो तो यहाँ पे आ जाएगा आठ चार बारह को दो, चार एक पाँच एक छः, और ये आ जाएगा छः तीन नौ, और ये आ गया एक, ठीक है। यहाँ पे आया उन्नीस बासठ, लेकिन बासठ तो होगा नहीं, जो ही साठ मिनट होगा वो एक घंटा कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि उन्नीस नहीं होगा, अब ये बीस हो जाएगा और दो मिनट हमारे पास बचा हुआ है, बीस बज के दो मिनट, ए एम नहीं पी एम। यहाँ पे जो सही ऑप्शन होगा वो होगा आठ बज के दो मिनट पी एम। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। अब अगला प्रश्न भी इसी पे आधारित है, इसको भी देख लीजिएगा आप लोग और इसका आंसर हमें कमेंट करके बताइएगा। गणित के कुछ और प्रश्न हैं जो गणित के और भी प्रश्न हैं जो CTET में हर साल पूछे जाते हैं, जैसे कि गुणनखंडों की संख्या पूछ ली जाती है या फिर गुणनखंडों का योगफल पूछ लिया जाता है। इसके अलावा जूस दे दिया जाता है, पूछा जाता है कि आ, कितने जारों में भरा जाएगा। इन सभी प्रश्नों को देखेंगे लेकिन गणित के अगले पार्ट में। यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबा लीजिए। गणित के अगले पार्ट का वीडियो मैं जल्द ही अपलोड करूंगा, तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। धन्यवाद।